अगर हमेशा आपके साथ लाइफ में धोकाई हुआ हो तो किसी पर ट्रस कैसे कर सकते हो एक इंडिमेसी यह से ढूंड सकते हो इसी तरीके के कुछ थीम को लेकर आज के हमारी मूवी वाइल और्किड आती है इस एक्स्प्लेशन में आपको कुछ चीजी वियर्ड लग सकती है पर लास में इसका सब कुछ सही से मेनिंग आ जाता है वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सब से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा कमेंट भी कर दीजे जिसे चैनल को अलग अलग इंटर्वियो सो देती है जहाब उससे पूछा जाता है कि तुमने ट्रैवल लॉग क्यों किया है यानि कि इमेली को अलग-अलग लैंग्वेजिस आती है अलग-अलग कंट्री में वो जाएगी और वहां की कंफ्रिक्ट दूर करेगी इमेली कहती है मुझे अल आफ्रिका जाने वाली है नेक्स डेव उसके कलिक से मिलती है जिसका नाम है क्लॉडिया क्लॉडिया आफ्रिका में जो भी डील हुई है जो भी कंफ्रिक्ट हुए है इस सब के बारे में एमेली को बता देती है यह आफ्रिका बोचते है और एमेली को यह जगा बहुत ही तो वहां का contractor वहां नहीं है। Claudio को पता जलता है कि वह construction वाइकर उसकी niece की शादी में गया हुआ है। Claudio को जूट लगता है, उसके पीछे पीछे वह जहां भी गया है, वहां वह जाने वाली है। आज Claudia की date थी, तो Emily को अपनी जगा वह जाने के लिए कहती है। इसके बाद हम देखते हैं कि Emily abandoned hotel देख रहे थे, यहाँ पर उसने दो लोगों intimate होता देखा, वहां से फिर वह भाग कर चले गए। वह अपने date के लिए जाने के लिए late हो चुकी थे, अपने room में जाकर सही से ready होकर वह नीचे आई, अब जिसके साथ वह date पर जाने वाली है, उसका नाम है James, James हमारा और एक main character है, Emily late हो चुकी थी, तो अंदर जाते वक्त James ने Emily को notice किया हुआ था, अब बहुत ही अच्छी त रहे थे, पर James के साथ उसके तो bodyguards थे, Emily उसे पुछती है, क्या तुम जहाँ भी जाते हो, या तुम्हारे साथ ही आते है, James कहता है कि हाँ, वो पहले kidnap हो चुका था और अब अपनी life के लिए डरता है, इसलिए हमेशा अपने bodyguards को अपने साथ लेकर जाता है, Emily पुछती कि मैं अमीर हूँ, इसलिए मुझे अगर तुम्हें apologize करना पड़ेगा, तो मैं कर डालूँगा, मुझे कोई problem नहीं है, अगर तुम जाते हो, कि तुम्हारे साथ में bus में travel करो, तो ये भी हम कर सकते हैं, Emily इसके लिए मना करती है, इसके बाद James उसे एक place पर लेकर आता है, इसलिए उसके outfit में सब waiters हुआ है, डिनर टेबल पर James कहता है, कि एक दिन होगा, जब तुम तुम्हारे grandchildren को इस रात के बारे में बताओगी, Emily पूछती है, कि तुम्हें क्यों लगता है, कि मुझे कुछ family वे करा चाहिए, James बोलता है, मैं तुम्हारी mother को call किया था, तो James कहता है, कभी-कभी आपको अपने आपको भूलना पढ़ता है, कुछ नयाब बनने के लिए, वो Emily को हर जगा पर देखने के लिए कहता है, कहता है, तुम्हें इन couples को देखकर क्या लगता है, यहाँ एक दुखी couple बैठा हुआ था, Emily कहता है, कि इस lady के पास बहुत सारे पै आगे का अंसर नहीं करती, James फिर Emily को कहता है, कि चलो तुम्हें मुझे कुछ दिखाना है, उसके बाद उसे होटेल के ही एक जगावर वो लेकर आता है, यहावर उसे एक मास्क देता है, और यह पहन कर वहाँ डांस चल रहा है, लोग एक दूसरे के साथ बहुत ही intimate डांस य कर गए, वो आसे भाग गए, Emily जब अपने रूम में सुबा उठे, तब उसके सामने James बैठा हुआ था, Emily को Claudia का कॉल आया, और Claudia उसे कहती है, कि हमारा जो कॉंट्रेक्टर है, उसके सचमुच में नीस की शादी थे, यह शादी वो एंजॉय कर रही है, उसके बाद कॉंट्र को लेकर आने वाली है, तब तक Emily के बास बहुत सारा टाइम बचा हुआ है, James Emily से कहता है, कि तुम ऐसे भाग कर क्यों चली गई थे, Emily को लगा कि भालू का मास्क पेहने हुए है, और James था, James कहता है, कि वो मेरा स्टाइल नहीं है, James उससे अपोलोजाइस करता है, कहता है, अ बीजी हो, पर he doesn't take no foreign answer, अभी जब कही जाने वाले है, तो Emily फिर से उसी कपल को देखती है, जिसे उसने लास्ट टाइम होटेल में देखा हुआ था, जिनके वारे में उसने कुछ assumptions किये थे, James कहता है, तुमारे assumptions बहुत तरीके से सही थे, उसमें से जो आदमी था, तो actual में James की instructor नहीं था, तो diving instructor था, James कहता है, कि मैरे बहुत ही अच्छे friends है, James को bike ride करना अच्छा रखता है, तो दोनों couple bike ride करते हुए एक जगा पर आते हैं, यहाँ पर party चल रही है, यह dance कर रहे थे, मजे कर रहे थे, दुसरे couple में जो lady है, उसका ना में Hannah, यहाँ इस जगा पर Hannah के यह जल्दी से बहाँ से भाग गया, इस fight में Hannah के कपड़े फट चो गए थे, Hannah का husband जिसका नाम है Otto, यह उस पर बहुत ही नारास था, James Hannah को कहता है, तुम्हारे कपड़े तुम धको मत, तुम इतनी beautiful हो, इसलिए तुम्हें शो करना चाहिए, वो Otto से कहता है, कि तुम्हें Hannah प चुके थे, गाड़ी में Emily और James के सामने ही यह दोनों intimate होना start करते थे, Emily यह देखकर डर गई थे, वो James को यह थी है कि इन्हें stop करने के लिए कहो, James कहता है कि हम इन्हें रोप नहीं सकते, क्या कभी-कभी तुम्हें भी इस तरह से animal की तरह नहीं लगता, क्या तुम्हें purely primal instinct महसुस नहीं होती है, वो intimate नहीं, एक दूसरे से प्यार कर रहे है, इसके बाद James ने Hannah और Otto को drop कर दिया, Emily को लेकर एक abandoned सी जगा पर वो लेकर आया, यह वही जगा है, जहाबर Emily ने दो लोगों को intimate होता देखा था, Emily जब यहा आती है, तो surprised होती है, उसे यहती है, तुम्हे यह सब चीज़ा किस तरह से पता है, यानि कि James को Emily की favorite food के बारे में पता है, उसके preference के बारे में पता है, वो directly उसके room में भी खुस आया था, James कहता है, तुम्हें बहुत ही interested हूँ, यह जगा तुम्हें interesting क्यों लगी, यह मुझे जानना था, Emily James कहती है, मुझे ऐसा क्यों लगा, उसे वो दूर करता है, और कहता है, मुझे कोई touch करें, यह अच्छा नहीं लगता, और हैना के relationship James की वज़े से सही हुई, तो उन्होंने उसे एक gift दिया है, James से gift यानि की नहीं क्लेस Emily को देता है, इसके बाद रात में हम देखते हैं, कि Emily को James जीस जगा पर लेकर गय उसके पाद एक आद में बेठा हुआ था, तो उसे लगा कि Emily को उसकी language समझ में नहीं आती, उसकी beauty की तारीफ करने लग गया, उससे कहता है, वोर्ण में सबसे जादा, इस टाइम पर मैं सिर्फ तुमारे beauty को चाहता हूँ, उसके साथ intimate होने के लिए, बहुत सारे पैसे Emily को देने के लिए ready था, Emily को यह सही नहीं लगा और वहां से उठकर जा रही थी, तबी James ने उसे रोग लिया, जो हुआ यह James को बताती है, James उसे कहता है, क्या तुमें believe नहीं होता, तुम कितनी desirable हो, Emily कहती है कि तुम कहना क्या चाहते हो, James बोलता है कि अब बहुत ही exciting है, हम दो उनों के लिए, यानि क्यों उसे उस आदमी के साथ intimate होने के लिए कह रहा था, Emily को बहुत सारी जीज़े feel हो रही थी, तो James उसे यह सब feelings दिखाने के लिए कहता है, Emily उसे यह थी है कि तुम खुद touch नहीं कर सकते, कुछ feel नहीं कर सकते, तो मेरे truth तुम feel करना चाहते हो, इसक कि आज deal होने वाली है, जब deal complete करने के लिए, opposite company वहाँ पहुचती है, तो इन लोगों में से एक आदमी वही है, जिसके साथ Emily कल रात intimate हुई थी है, firstly, वो उसे पहचान नहीं पाता, पर बाद में पहचान नहीं लेता है, Emily इस situation से uncomfortable होके, और वहाँ से उठकर चली गई, Claudia भी सबसे excuse लएकर उसके पीछे-पीछे आती है, जो भी सब कल रात हुआ था, यह सब Emily उसे बता देती है, इस पर Claudia हसने लग गई थी, वो से कहती है, इससे ज़्यादा कुछ फरक नहीं पड़ता, यह फिर से deal करने के लिए आते है, opposite company कुछ ज़्यादा चैसे मांग रही थी, जिस आदमे के साथ Emily intimate हुई थी, उस आदमे को Claudia जान दिया, Claudia उसे कहती है, तुम अपने business trip पर अलग-अलग जगा घूमते रहते हो, तुमारी wife को lonely लगता होगा, तुमें बहुत ही miss करती है, मैंने last week उससे बात की थी, पार्टी में भी हम मिलने वाले हैं, याने कि Claudia उसे blackmail करती है कि Emily और उसके बारे में उसी wife को बता देगी है, इस पर वो डर गया और इनकी deal बहुत ही swiftly complete हो गई, next in में हम देखते है कि streets पर एक बड़ा सा festival होने वाला था, इसके लिए Claudia आदमियों की तरह dress up कर रही थी, वो Emily को कहती है, या कभी तुम wonder नहीं करते, कि आदमियों क की तरह dress up करना कैसा होगा, James जिस तरह से हमेशा से control में रहता है, उसी तरह के से control में रहना कैसा रहेगा, एक्चुल में James और Claudia में relationship थे, Claudia Emily से पूछती है कि तुम्हारे और James की बीच में कुछ हुआ था, जब Claudia और James relationship में थे, तो James ने Claudia को कभी touch नहीं किया, Claudia James को ले कर बहु James जिस तरह से Claudia के साथ distant था, तो Claudia भी देखना चाहती थी, क्या वो Emily के साथ भी उसी तरह से distant है, जैसा उसने anticipate गया था, वैसा ही हुआ है, तो Emily से पूछती है, जब तुम उस आदमी के साथ intimate हो रही थी, या James तुम्हें देख रहा था, या हाँ से हमें पता चलता है, James हमेश पती नाराज होके, क्योंकि उसने जान बुच कर किया हुआ था, अब जो एडिल करने वाले थे, इस डिल में बहुत बड़ा प्रॉलम हो चुका है, पर फिर भी एडिल कंप्लीट करने के लिए वहाँ पहुच गया, इस चीज के वारे में ये दोनों ज्यादा सोचना नहीं चाहती थी, इसलिए रात में फेस्टिवल में बहुत नाची, इसी फेस्टिवल में एमिली जेम्स को भी नोटिस करती है, उसे पुछती है, ये सब तुमने क्या क्यों, जेम्स कुछ भी ना कहे हुए, वहाँ से चड़ा जाता है, सुबह हम देखते हैं कि एमिली क्लॉडि अलग है, तो ट्रांसलेट करने के लिए तुम भी यही रुको, उसके बाद क्लॉडिया इस लड़के के साथ इंटिमेट हो गए, और जब वो एमिली के साथ भी इंटिमेट होने वाला था, तब ही जेम्स ने उसे रोक लिया, जेम्स यहाँ से फिर जा रहा था, तो एमिली गुसा होकर उसके पीछे आई, उसे पूछती है, तुम यह सब करते क्यों हो, ताकि लोग तुमें डिसपॉइंट कर सके, तुमने यह सब प्लान किया था, जेम्स कहता है, तुम में बाकी सब लोग की तरह ही हो, वहाँ से फिर वो चला गया, जेम्स किसी के साथ भी बनाने से पहले, उनकी टेस्ट लेकर, उनने सही से जान लेना चाहता है, एमिली पर वो चिट गया था, और उसे दूर जाना चाहता था, पर उसे एमिली की याद आ गए, जेम्स की वजए से एमिली की डील कम्प्रीट नहीं होगी, जेम्स ने जो होटल भाई किया था, वो एमिली को gift कर देता है अब उसे problem नहीं आएगा जेम्स बीच पर था तो एमिली भी उसके पास आती है जेम्स उसे कहता है यह सब कितना beautiful है पर उसे जादा dangerous भी है एमिली के beauty के बारे में बात कर रहा था एमिली उसे पुछती है तो ने मुझे hotel वापस क्यों दे दिया जेम्स कहता है तुम्हारे लिए बहुत ही important था इसलिए जेम्स अब यहाँ से जाने वाला था पर वो जानी पाया एमिली के fool लेकर उसे हो मिलनी के लिया आता है उस सब को चीजे confess करने लगता है यहता है जब मैं छोटा था तो मेरे father के साथ एक छोटे से room में रहता था एक दिन उसके father उसे अकेला ही छोड़कर चले गए उसने जान लिया था इस life में money ही बहुत important है बच्पन से हो बहुत ही मेनत कर रही लग गया और बहुत सरे पैसे उसने कम आया 17 साल का था तब एक बड़ा सा house buy कर लिया उसे लगता था materialistic चीज़े यानि कि घर पैसे यह सब बहुत important है जब उसके पास यह सब कुछ था फिर भी खाली पन था उसके बाद उसकी life में लड़की आए पर उसने notice क सब इसके पैसों के लिए उसके पास है जेम्स पहले हातला था इसलिए सही से बात भी नहीं कर पाता था उत ज cabeza नहीं करता तो इसलिए लड़कियों के साथ फिर जेम्स वहे लग गया वह एध्यार करने का मैं कुझे दूसरा कोई वे पसंद नहीं वहारी से और था है एमिली उसे कहती है तुम डरो मत आओ और मुझे टर्च करो जेम्स ये भी करने से अपने आपको रोक रहा था एमिली उस पर छिड़ गए और वहाँ से जा रही थी तो उसे उसने पकड़ लिया इसके बाद ये दोनों एक दुसरे के साथ इंटिमेट हो जाते हैं मॉर्निंग में हम देखते हैं कि दोनों मिलकर एक जगा पर जा रहे हैं यानि कि रियल कपल ये बन चुके हैं जेम्स हमारा एक सकार्ड कारेक्टर था ये किसी पर भी बिलिव नहीं कर पाता था जब एमेली से हो मिला तो एक्चुल में उसे कुछ फिलिंग्स आ गए अपने आपको चेंज करने के लिए उसने एमेली के होजे से फर्स टेप्स उठाई है इसी तरीके से ये मूवी एंड हो जाती है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दिजेगा मैं बहुत सारी मूवी लेकर आत रहता हूँ तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब गढ़ दिजे और बेन इटोशन आइकोन दबाने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निम्यू के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया